हमारा नेक्स्ट टॉपिक है embolism. तो an embolus is a detached intravascular solid liquid gaseous mass that transported in the blood to a site distant from it points of origin. तो अपन ने थ्रोम्बोसिस में देखा था कि थ्रोम्बस फॉर्मेशन हो रहा था, जब वो डिटैच हो रहा था उससे अपनी वॉल से, तो उसको बोल रहे थे अपन embolism. तो embolism जो है, एम्बोलस जो है सॉलिड लिक्विड गैसियस कुछ कुछ कैसा ही मास हो सकता है जो कि ब्लड ब्लड में ट्रांसपोर्ट हो रहा हो पॉइंट ऑफ ओरिजिन से दूसरी तरफ, ठीक है। तो ये डैमेज करेगा, जहाँ भी जाएगा वहाँ पर इन्फेक्शन करा सकता है, बहुत सारे इफेक्ट डाल सकता है, तो उसको बोलते हैं embolism, ठीक है। डेफिनेशन हो गई। फिर उसके बाद आते हैं क्लासिफिकेशन। तो emboli are classified on the based on, जैसे solid liquid gas physical state पर डिवाइड कर सकते हैं, जैसे सॉलिड में atheromatous, thrombo emboli and tumour emboli, ठीक है, तो ये सॉलिड होंगे। लिक्विड of fat, bone marrow and amniotic fluid emboli, तो ये लिक्विड फॉर्म में होते हैं एम्बोलस। फिर गैसेस में air emboli seen in decompression sickness, decompression sickness अभी आपने आखिरी में देखेंगे एयर एम्बोलाई में, ठीक है। इन्फेक्टेड और not, sterile emboli है, कोई इन्फेक्शन नहीं है तो स्टेराइल बोल देंगे, और कुछ इन्फेक्शन के थ्रू हो रहा है तो एसेप्टिक एम्बोलाई बोल देंगे। फिर साइट ऑफ ओरिजिन, जहाँ से वो ओरिजिनेट हो रहा है, कार्डियक एम्बोलाई हार्ट से हो रहा है तो cardiac emboli, arterial emboli, atheroma और एन्यूरिज्म, ठीक है, आर्टरी में हो रहा है। Venous throm venous emboli, lymphatic emboli, ठीक है, जहाँ पे जहाँ से डेवलप हो रहा है उसके हिसाब से। फिर फ्लो, फ्लो के हिसाब से भी टू टाइप से है, पैराडॉक्सिकल और रेट्रोग्रेड, ठीक है, ध्यान से सुनना। Emboli crossing over from venous circulation to arterial circulation और वाइस वर्सा। तो इसमें ये बोल रहा है कि जो पैराडॉक्सिकल एम्बोलाई एम्बोलाई है, तो जहाँ पर एम्बोलाई जहाँ पर बनेगा, जैसे वीनस सर्कुलेशन में बना और वो चला जाएगा आर्टेरियल सर्कुलेशन में, ठीक है। जैसे कि deep vein deep leg vein emboli cross to pulmonary circulation, तो लेग में बना एम्बोलाई, फिर वहाँ से चला गया Pulmonary सर्कुलेशन में, और Pulmonary सर्कुलेशन मतलब लंग से, अब लंग से चला गया हार्ट में, और हार्ट से भी चला जाएगा सिस्टमिक आर्टेरियल सर्कुलेशन में, ठीक है। तो पैराडॉक्सिकल एम्बोलाई जो है वो विद the blood flow जा रहा है, ठीक है। फिर retrograde the travel against the direction of blood flow, example retrograde spread of prostatic carcinoma to spine via intra spinal vein. तो ये रेट्रोग्रेड एम्बोलाई जो होगी ब्लड के फ्लो के अगेंस्ट जाएगी, और पैराडॉक्सिकल ब्लड के फ्लो के जैसे उसी के साथ जा रही है, ठीक है। तो इसका एग्जांपल क्या है, spread of prostatic carcinoma to spine by intra spinal vein, ठीक है, उल्टे जा रही है, ठीक है, प्रोस्टेट से स्पाइनल में, स्पाइन में जा रही है, ठीक है। Increase pressure in the body cavities during coughing और straining carries emboli from large thoracic duct and abdominal vein. तो वहाँ जब हाई प्रेशर बनता है बॉडी कैविटीज़ में, तो ये जो फ्लो है वो पैराडॉक्सिकल नहीं, मतलब रेट्रोग्रेड होता है, ठीक है। पैराडॉक्सिकल तो सीधा है, रेट्रोग्रेड मतलब उल्टा, ठीक है, उल्टा होता है। फिर अपन इसमें अपन को चार से पाँच एम्बोलाई पढ़ना है। एक तो Pulmonary embolism पढ़ना है, ठीक है। फिर उसके बाद अपन को पढ़ना है Fat embolism, फैट के बाद एयर embolism, एयर के बाद पढ़ेंगे अपन एमनियोटिक फ्लूइड embolism, ठीक है। तो इसमें Pulmonary embolism जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको सबसे ज़्यादा ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। पाँच नंबर में आ सकता है, बाकी जो एम्बोलाई है वो भी छोटे छोटे क्वेश्चन में आ सकते हैं या फिर बड़े में भी आ सकते हैं, तो मैंने सारा कवर किया है, ठीक है।
तो Pulmonary embolism स्टार्ट करते हैं। Embolism in which emboli occlude pulmonary arterial tree. जो Pulmonary आर्टेरियल ट्री को ऑक्लूड करे एम्बोलस उसको बोलते हैं Pulmonary एम्बोलाई। ठीक है, सोर्स कहाँ से हो सकता है, कहाँ से हो सकता है? Deep leg vein DVTs are the source of more than 95% of pulmonary embolism. तो जो डीप लेग वीन से जो डीप वीन थ्रोम्बोसिस अपन ने पढ़ा था, उसके, उससे जो एम्बोलस फॉर्मेशन होता है वो 95% तक चांसेस होते हैं कि वो Pulmonary embolism करे, मतलब या फिर Pulmonary embolism 95% डीवीटी से होता है और अदर जो होते हैं पेल्विक वीन और वीना कावा से भी हो सकता है। ठीक है, फिर आता है risk factor. Major risk factor is after surgery, surgery के बाद हो सकता है। Risk increase with advancing age, obesity, post operative infection और कैंसर। तो ये रिस्क फैक्टर है जिससे कि Pulmonary embolism हो सकता है। अब होता कैसे कैसे देखते हैं। तो क्या हुआ कि जो डीप वीन थ्रोम्बोसिस है वहाँ पर फ्रेगमेंटेशन हुआ, तो जो थ्रोम्बोसिस उसका फ्रेगमेंटेशन होगा और get detach from its origin. तो जहाँ पर वो लेग की वीन में फॉर्मेशन हुआ था उसका ओरिजिन साइड से, वहाँ से डिटैच होगा। Then carried through venous channel to the right side of the heart. अब वीन्स के थ्रू वो क्या चला जाएगा, राइट साइड ऑफ हार्ट में चला जाएगा। राइट साइड ऑफ हार्ट गया, फिर जाएगा राइट वेंट्रिकल में। ठीक है, तो राइट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जाता है, अपने लंग्स में जाता है। तो then enter into the pulmonary arterial vasculature. तो ये है पैथोजेनेसिस के कैसे जो एम्बोलाई है वो अपने लेग से अपने लंग्स में कैसे गया। ठीक है, फिर आते हैं क्लिनिकल फीचर। क्लिनिकल फीचर में आता है cough, severe pleuritic pain, shortness of breath, occasionally haemoptysis and haemorrhagic pleural effusion. तो ये सब क्लिनिकल फीचर हैं। कफ हो सकता है, pleuritic pain, shortness of breath, ठीक है, सांस लेने में दिक्कत और खून आ सकता है, हेमोप्टाइसिस, ठीक है, तो ये सब हो सकता है। फिर आता है फेट ऑफ Pulmonary embolism. तो अब क्या क्या कर सकते हैं, जैसे अपन ने थ्रोम्बोसिस का फेट देखा था कि क्या क्या कर रहा था, उसका डिसोल्यूशन हो रहा था, ऑर्गेनाइजेशन हो रहा था, है ना। तो वैसे ही Pulmonary embolism क्या क्या कर सकता है। सबसे पहले रिजोल्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन। तो स्मॉल एम्बोलाई में travel into smaller branches of pulmonary arteries and may resolve completely. तो जो स्मॉल एम्बोलाई हैं वो जो आगे जाके स्मॉलर ब्रांचेस में जाके वहाँ पर चिपक जाएंगे और पूरी तरीके से उसका रिजोल्यूशन हो जाएगा। रिजोल्यूशन मतलब कि वो वॉल से चिपक गया है, ठीक है, पल्मोनरी वेसल के वॉल से चिपक गया है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है massive pulmonary embolism. Massive pulmonary embolism मतलब when emboli obstruct more than sixty percent of pulmonary circulation, ठीक है, तो उसके बोलते हैं massive Pulmonary embolism. Resolution organisation में ज़्यादा इफेक्ट नहीं आ रहा था, वहाँ पर वॉल में जाके इकट्ठा हो गया था, तो उसने इतना ज़्यादा ऑक्लूजन नहीं किया था। जबकि जो मैसिव Pulmonary embolism है कि ऐसी जगह एम्बोलस जो है वॉल से ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है जहाँ पर more than sixty percent of pulmonary circulation जो है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो रहा है। जैसे कि सैडल एम्बोलस। सैडल एम्बोलस में क्या होता है, large pulmonary embolus which lodges at the bifurcation of main pulmonary. तो जहाँ पर मेन पल्मोनरी आर्टरी का बाइफर्केशन है वहाँ पर जाके इसने एम्बोलस फॉर्मेशन कर दिया, वहाँ पर जाके ऑब्स्ट्रक्शन कर दिया है, ठीक है। तो जिससे क्या होगा, produce massive obstruction of blood flow to the lungs. तो अब ब्लड फ्लो जो लंग्स में हो रहा था उसमें बहुत ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, ठीक है। It leads to the acute right ventricular failure. अब जो है वो लंग्स से अब राइट वेंट्रिकल में जो है, राइट वेंट्रिकल से लंग्स में जा रहा था फ्लूइड, है ना, ब्लड, तो अब वो जा नहीं पाएगा, तो राइट वेंट्रिकल क्या हो जाएगा, फेलियर हो जाएगा उसका। तो शॉक हो सकता है कैसे, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर हुआ, reduction in the left ventricle cardiac output. अब राइट वेंट्रिकल से राइट वेंट्रिकल से लंग्स में नहीं जा रहा ब्लड, और फिर लंग्स से ऑक्सीजनेटेड होकर अपने जा रहा था लेफ्ट एट्रियम, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से बॉडी में, तो लेफ्ट वेंट्रिकल पे ही ब्लड नहीं पहुँच पाएगा अच्छे से, तो लेफ्ट वेंट्रिकल पे नहीं पहुँचेगा तो उससे क्या होगा, कार्डियक आउटपुट कम हो जाएगा, sudden sudden severe hypotension hypotension होगा और उससे उससे उसकी डेथ हो सकती है। तो ये है मैसिव Pulmonary embolism, ठीक है। तो ये हो गया दूसरा फेट। फिर तीसरा आता है मल्टीपल स्मॉल एम्बोलाई में ऑक्लूड स्मॉलर Pulmonary वेसल। तो बहुत सारी मल्टीपल स्मॉल वेसल एक एक कोई Pulmonary वेसल को ऑक्लूड कर सकते हैं। पैराडॉक्सिकल एम्बोलाई मतलब कि याद करो कि वो जो एम्बोलस है ये और, और दूसरी जगह जाकर ट्रेवल कर सकता है, ठीक है। तो ये चार फेट हैं, ये दो तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, रेजोल्यूशन और मैसिव Pulmonary embolism, ये दोनों याद करने हैं ना, समझ में आ गया होगा। फिर नेक्स्ट आता है कॉम्प्लिकेशन क्या क्या हो सकते हैं। तो complication pulmonary infarction due to obstruction of end arteriolar pulmonary branches. तो Pulmonary मतलब लंग्स में इन्फार्क्शन हो सकता है कि एंड आर्टरीज में जाके वो अगर चिपक जाए, है ना, वैसे तो डुअल सप्लाई होती है लंग्स में, पर जो एंड आर्टरीज होती हैं उसकी, तो वहाँ पर जाके अगर ऑब्स्ट्रक्शन हो गया तो फिर वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाएगी, ब्लड सप्लाई नहीं पहुँच पाएगी, तो वहाँ पर इन्फार्क्शन हो सकता है। फिर नेक्स्ट आता है pulmonary haemorrhage due to obstruction of terminal branches of pulmonary artery. तो Pulmonary इंफ्रैक्शन हो गया, Pulmonary हेमरेज भी होता है कि वहाँ पर जाके हेमरेज हो जाएगा, फट जाएगी तो उससे जो है ब्लड वो फैल जाएगा। फिर pulmonary hypertension with right sided heart failure, multiple emboli clogging pulmonary capillary circulation. तो Pulmonary हाइपरटेंशन भी हो, हाइपरटेंशन भी हो ही जाएगा, ठीक है। फिर अगला है sudden death due to right sided heart failure. तो ये चार कॉम्प्लिकेशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ में आ गए होंगे। Pulmonary infarction, pulmonary haemorrhage, pulmonary hypertension और सडन डेथ। सडन डेथ वाला तो समझा ही दिया। तो ये था Pulmonary embolism में, ये पाँच नंबर में अलग से आ सकता है, ठीक है। और अगर embolism पूरा आता है तो थोड़ा थोड़ा लिख देंगे अपन, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है सिस्टमिक थ्रोम्बो एम्बोलिज्म। तो इसमें क्या embolism in which emboli occlude systemic arterial circulation. तो उसमें किसमें कर रही थी Pulmonary में, लंग्स की वेसल को कर रही थी। इसमें क्या करेंगे, सिस्टमिक आर्टेरियल सर्कुलेशन को करना अपन को, है ना, ऑब्स्ट्रक्ट। फिर सोर्स का क्या है, हार्ट जो है वो मोस्ट कॉमन सोर्स है, intracardiac mural thrombi, valvular source है, बैक्टीरियल एंडोकार्डाइटिस, इन सबसे जो है वो ये थ्रोम्बोएम्बोलिज्म हो सकता है, ठीक है। फिर blood vessel ulcerated atherosclerotic plaque, तो इससे भी जनरेट हो सकता है, ठीक है। तो सिस्टमिक थ्रोम्बोएम्बोलिज्म किससे हो सकता है, एक हार्ट है जो, हार्ट है जो सोर्स है, बहुत मोस्ट कॉमन सोर्स है, और ब्लड वेसल से भी हो सकता है। फिर नेक्स्ट आता है कॉन्सिक्वेंसेस। तो arterial emboli travel to a distant site. तो जो आर्टेरियल एम्बोलाई है वो दूसरी जगह चले जाए, ठीक है, डिस्टेंस साइड चले जाए, वहाँ जाके क्या करा देगी, वो एम्बोलस फॉर्मेशन करा, वहाँ पर एम्बोलस जमा हो जाएगा और वहाँ जाके इन्फेक्शन करा देगी। और दूसरा क्या, propagation and obstruction. Thrombo emboli may grow locally at the site of arrest and produce severe obstruction leading to the infarction, ठीक है। तो एक तो डिस्टेंस साइड पे चली जाए और एक क्या होगा, प्रोपेगेशन। प्रोपेगेशन मतलब उसका ग्रोथ, ग्रोथ होने लगती है एम्बोलाई की, वो ग्रोथ होती जाएगी, ग्रोथ होती जाएगी और वो फाइनली ऑक्लूड कर देगा पूरे स्ट्रक्चर को, ठीक है। तो देखो यहाँ पर, तो यहाँ पर देखो सबसे पहले हार्ट में यहाँ पर वेजिटेशन से इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस थी, कार्डाइटिस थी, तो यहाँ से ये टूट के वेजिटेशन आगे चली जाएगी तो ये embolism फॉर्मेशन कर देगा। एथेरोस्क्लेरोसिस में एथेरोस्क्लेरोटिक प्लाक था तो इससे embolism हो सकता है, एनेरिज्म से भी हो सकता है, ठीक है। फिर ये था एक जगह से दूसरी जगह, जैसे कि ब्रेन में गया तो सेरिब्रल इन्फार्क्ट कर देगा, किडनी में गया तो रीनल इन्फार्क्ट कर देगा।
अपने इंटेस्टाइन में गया तो इंफ्रैक्शन ऑफ बोवेल कर देगा, स्प्लीन में गया तो स्प्लीन को इन्फेक्ट कर देगा, अपने लिम्स में चला गया तो ड्राई गैंग्रीन कर देगा। तो ये सब इफेक्ट हैं इसके, ठीक है। तो दो उसके हो गए क्या कॉन्सिक्वेंसेस, आर्टेरियल एम्बोलाई में, आर्टेरियल एम्बोलाई से दूसरी जगह आर्टेरियल एम्बोलाई जो है वो दूसरी साइड में भी जा सकता है और प्रोपेगेशन और ऑब्स्ट्रक्शन भी कर सकता है, है ना, सेम साइड पे जहाँ पर भी बना है वो, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है fat embolism. Fat embolism is defined as obstruction of arterioles and capillaries by fat globule with और विदाउट मैरो एलिमेंट। तो फैट ग्लोब्यूल है उससे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए तो उसको बोलते हैं फैट एम्बोलिज्म, ठीक है। फिर कॉज क्या है, ट्रॉमा टू लॉन्ग बोन और soft tissue, fracture with embolization of fatty marrow. तो ट्रॉमा हो जाए, कुछ फ्रैक्चर वगैरह हो जाए लॉन्ग बोन्स का, उस वजह से एक्सटेंसिव बर्न्स के केस में, पेंक्रियाटाइटिस के केस में, diabetes mellitus, vigorous cardiopulmonary resuscitation, ठीक है। तो ये सब कॉज हैं कि फैट एम्बोलिज्म क्यों हो सकता है, ठीक है। तो ट्रॉमा हो गया, इन सबसे क्या होगा, फैट मॉलिक्यूल्स निकलते बाहर और उससे एम्बोलिज्म फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। फिर पैथोजेनेसिस, तो मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन में क्या, फैट ग्लोब्यूल ऑक्लूड Pulmonary और systemic circulation to cause platelet and RBC aggregation leading to hypoxia of that tissue and organ. तो इसमें क्या होता है, जो फैट ग्लोब्यूल है, है ना, वो ऑक्लूड करेंगे Pulmonary और सिस्टमिक सर्कुलेशन की वेसल्स को, है ना, जैसे कि ब्रेन, किडनी और बहुत सारे ऑर्गन में। और वहाँ पर क्या होगा कि जैसे ही उसको ऑक्लूड करेंगे वहाँ पर प्लेटलेट आरबीसी एग्रीगेशन होने लगेगा, है ना, और जिस वजह से वहाँ पर ब्लड नहीं पहुँच पाएगा और उस ऑर्गन की हाइपोक्सिया हो जाएगी, ठीक है। तो ये मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन था कि फैट ग्लोब्यूल ने जाके वहाँ पर मैकेनिकली ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया उसको और वहाँ पर प्लेटलेट प्लग बन गया और जिस वजह से और ब्लड नहीं पहुँच पा रहा और वहाँ पर क्या हो गया, हाइपोक्सिया हो गया। फिर नेक्स्ट आता है बायोकेमिकल इंजरी। दो टाइप की पैथोजेनेसिस, एक मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन, एक बायोकेमिकल इंजरी। तो इसमें क्या होगा, break down of fat globule into free fatty acid, ठीक है, फ्री फैटी एसिड में टूट गया। Toxic, toxic injury to endothelium by free fatty acid. अब क्या कर दिया इसने, एंडोथीलियम को इंजरी कर दिया, एंडोथीलियम को इंजर्ड कर दिया, ठीक है, जिससे क्या होगा, platelet activation and recruitment of granulocyte, ठीक है। अब एंडोथीलियल जब भी इंजरी होती है तो वहाँ पर क्या होता है, प्लेटलेट्स आती है उसको सही करने के लिए, ठीक है। Production of free radical proteases and eicosanoids, eicosanoids vascular damage, तो ये प्रोस्टाग्लैंडिन और ल्यूकोट्राइन्स वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही ये प्लेटलेट्स एक्टिवेशन वगैरह होता है तो इससे क्या होता है, ये सब जनरेट होते हैं फ्री रेडिकल प्रोटीएसेस, ठीक है, ये सब, तो ये क्या करते हैं, डैमेज करते हैं फर्दर, ठीक है। तो ये दो टाइप के हैं जिससे कि डैमेज हो सकता है फैट, फैट एम्बोलिज्म में, ठीक है, एक मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन से, एक बायोकेमिकल इंजरी से, ठीक है। फिर क्या क्या क्लिनिकल फीचर देखेंगे, clinical manifestation appear within one से three days of trauma and include, तो एक से तीन दिन में क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन देखेंगे और क्या क्या होगा, tech, tachypnoea, dyspnoea and tachycardia. Pulmonary insufficiency मतलब जब लंग्स में ब्लड नहीं पहुंच पा रहा सही से तो उस वजह से ये सिम्टम्स आएंगे, टैकीपनिया, डिस्निया और टैकीकार्डिया। फिर irritability, restlessness, delirium and coma. Neurological effect मतलब ब्रेन में सप्लाई नहीं पहुंच पा रही ब्लड की तो इरिटेबिलिटी, रेस्टलेसनेस, डिलीरियम, कोमा हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आता है anaemia due to aggregation of RBC and micro angiopathic haemolysis, ठीक है। तो अनीमिया हो जाएगा, आरबीसी वगैरह का एग्रीगेशन हो रहा है तो आरबीसी का अमाउंट कम हो जाएगा, उस वजह से अनीमिया हो जाएगी। तो ये था अपना फैट एम्बोलिज्म। नेट आ, नेक्स्ट आता है air embolism.
Air bubble in the circulation can obstruct the vascular flow and cause ischemic injury. तो अगर अपने ब्लड सर्कुलेशन में एयर बबल्स आ जाएंगे तो वो जो नॉर्मल ब्लड फ्लो है उसको ऑब्स्ट्रक्ट करेंगे और उस वजह से इस्केमिक इंजरी हो सकती है। क्या क्या कॉज हो सकते हैं? Air can sucked into the arterial and venous circulation in the following condition. जब भी एयर इन सब में आर्टेरियल और वीनस सर्कुलेशन भरेगी तभी Air embolism हो सकता है। तो क्या क्या? Operative procedure, surgery in the head and neck and cardiothoracic region और ऑब्स्टेट्रिक मैनिपुलेशंस। तो कुछ ऑपरेटिव प्रोसीजर वगैरह कर रहे हैं तो उन सब में भी हो सकता है, ठीक है। ट्रॉमा हो गया, कुछ trauma particularly penetrating chest wall injury, कुछ किसी ने किसी ट्रॉमा की वजह से चेस्ट वॉल में इंजरी हुई, ठीक है, तो उस वजह से क्या हो जाता है, तब भी एयर बबल्स जो है वो अंदर जा सकते हैं। डीकम्प्रेशन सिकनेस, डीकम्प्रेशन सिकनेस अभी आगे देखते हैं। फिर इंट्रावीनस इन्फ्यूजन, तो अगर इंट्रावीनस अपन कुछ इंजेक्ट कर रहे हैं तो उस वजह से भी जो बबल्स अंदर जा सकते हैं। एंजियोपैथी और एंजियोग्राफी, ये भी एक टेक्निक होती है जो हार्ट को, हार्ट की मैनिफेस्टेशन को चेक करने के लिए होता है, तो उसमें भी क्या होता है, एयर बबल्स अंदर जा सकते हैं। फिर आता है डीकम्प्रेशन सिकनेस होता है क्या, दो टाइप की, एक्यूट और क्रॉनिक। तो एक्यूट में देखते हैं, develop when person expose to sudden decrease in atmospheric pressure. तो मतलब ऐसा है कि अगर पर्सन लो प्रेशर वाले में जा रहा है और एकदम से नहीं हाई प्रेशर में जा रहा है, जैसे पानी के नीचे क्या बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर में जा रहा है और एकदम से लो प्रेशर वाले में चला जाए, एकदम से प्रेशर घट जाए, ठीक है। जैसे scuba and deep sea divers होते हैं, स्पोर्ट्स डाइविंग, कि वो सी समुद्र के नीचे गए और फिर जब एकदम से वो ऊपर आ जाएंगे तो प्रेशर में डिफरेंस आएगा, तो उसमें एयर बबल्स बन सकते हैं, ठीक है। क्रॉनिक में आता है कैसन डिसीज। कैसन डिसीज में क्या कि it is a specific form of air embolism which occurs when a person decompresses suddenly across area with major pressure difference. तो इसमें भी यही होता है कि एकदम से प्रेशर डिफरेंस वाले एरिया में आ जाएगी, पहले से हाई प्रेशर वाले में तो लो प्रेशर, मतलब एकदम से एकदम से प्रेशर में डिफरेंस आएगा, ठीक है। Diving bells used in the bridge construction. तो जो डाइविंग बेल्स यूज करते थे ना ब्रिज कंस्ट्रक्शन में, जैसे ये देखो यहाँ पर ये बेल बना हुआ है, यहाँ पर नीचे ब्रिज कंस्ट्रक्ट करना तो इसके अंदर एक आदमी घुसा रहता था, ठीक है। तो ये ये डाइविंग बेल बोलते थे इसको, ठीक है। तो यहाँ से ब्रिज कंस्ट्रक्शन होता था, जैसे ही इससे बाहर निकलेगा एकदम से सडनली प्रेशर चेंज होगा, तो इस वजह से क्या हो सकता है कि Air embolism, मतलब एयर अंदर जो है अपने उसमें फॉर्मेशन हो सकता है, ठीक है। तो अब ये मैकेनिज्म देखते होता कैसे था ये। सबसे पहले air is breathed at high atmospheric pressure during a deep deep sea dive. तो जो बहुत मतलब जो अपन ने वहाँ पर हाई एटमॉस्फेरिक प्रेशर में एयर जो अपन उससे इनहेल करेंगे, जो सिलेंडर रहता है, है ना, ऑक्सीजन सिलेंडर, और उसमें बहुत सारी इनर्ट गैस भी मिक्स रहती है ना, तो जो इनर्ट गैस है वो भी अपनी बॉडी फ्लूइड में जा चली जाएंगी एकदम से, है ना। फिर क्या होगा, फिर ग्रेजुअल एसेंट, ग्रेजुअल एसेंट मतलब कि अगर अपन धीरे धीरे ऊपर आएंगे तो जो डिजॉल्व गैस हैं, जो कि नाइट्रोजन और जितनी भी इनर्ट गैस थी, हीलियम, नियॉन, जो मिक्स करी थी अपन ने, कि वो सेम प्रेशर मेंटेन करके अपन को नॉर्मल रेस्पिरेशन होनी चाहिए। तो अगर अपन धीरे धीरे ऊपर आएंगे तो वो जो है वो एक्सेल हो जाएंगी, अपने अपने धीरे धीरे सर्कुलेशन से बाहर आ जाएंगी वो, है ना, वो गैसेस, तो कोई भी इंजरी प्रोड्यूस नहीं करेंगे। पर too rapid ascent gas bubbles form in the blood circulation and within tissue. तो अगर अपन एकदम से ऊपर आ जाएंगे तो वो जो गैस है वो बाहर नहीं निकल पाएंगे और अंदर अपने क्या बना लेंगे, गैस बबल बना लेंगे।
तो फिर जो गैस बबल रहेंगी within small vessel obstruct the blood flow supply causing injury to the cell. अब जो वो गैस बबल बने और वो ऑब्स्ट्रक्शन कर देंगे जो वेसल्स हैं और वहाँ पर इंजरी कर सकती हैं। जैसे कि मस्कुलर स्केलेटन सिस्टम में करेंगी तो small vessel vessel obstruction, blood supply कम हो जाएगी, मस्कुलर और जॉइंट पेन होगा, ठीक है। और रेस्पिरेटरी सिस्टम में भी अगर लंग्स में कोई ऑब्स्ट्रक्शन कर दिया तो तो इडीमा, हेमरेज, एम्फाइसीमा ये सब करा देगा, ठीक है। तो बस समझाने का मतलब ये था कि कैसे होता है एयर एम्बोलिज्म का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो ये था एयर एम्बोलिज्म के बारे में, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है अपना amniotic fluid embolism. It develops when amniotic fluid along with fetal cell and debris enter the maternal circulation. तो इसमें क्या होता है कि जब amniotic fluid, fetal cell, debris maternal blood में, मैटरनल सर्कुलेशन में एंटर कर जाए, डिलीवरी के टाइम में ऐसा होता है कि entry occurs through open and uterine cervical vein. तो यहाँ पर अगर जो प्लेसेंटल वीन है और यूट्राइन वीन है उसमें रप्चर हो गया तो जिस वजह से जो ये इसका फीटल सेल्स थी, एमनियोटिक फ्लूइड थी, ये सब मदर के सर्कुलेशन में एंटर करने लगेंगी, तो इस वजह से एम्बोलिज्म फॉर्मेशन हो जाएगा। It is rare maternal threatening complication which occur at the end of labour and in immediate postpartum period. तो ये कब होता है कि जस्ट जस्ट लेबर के एंड में और पोस्टपार्टम पीरियड में ये जो है ये ऐसा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है कि मैटरनल ब्लड में ये सब चीज़ें चली जाएँ, ठीक है। तो क्लिनिकल फीचर क्या होगा, समझ में आ गया ना कि क्या हुआ कि एमनियोटिक फ्लूइड ये सब जो है वो वो मदर के सर्कुलेशन में एंटर कर गया, इस वजह से एम्बोलिज्म फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो क्लिनिकल फाइंडिंग क्या क्या, सडन रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम होगा, डीप साइनोसिस, हाइपोवोलेमिक शॉक हो जाएगा, seizures, convulsion, coma and death. ये सब इतने इतने ज़्यादा क्लिनिकल फाइंडिंग्स अपन को मिल सकती है। क्यों? क्योंकि ये जो था ये फॉरेन पार्टिकल्स थे, ठीक है, fetal cell, amniotic fluid, debris, तो ये मदर के सर्कुलेशन में जैसे ही जाएँगे तो वहाँ ऑब्स्ट्रक्शन कर देंगे वेसल्स का, तो उस वजह से सारी क्लिनिकल फाइंडिंग्स आ रही है। माइक्रोस्कोपिक फीचर में pulmonary micro circulation so fetal skin, वहाँ पर Pulmonary micro circulation fetal skin देखेगी, स्क्वैमस सेल्स देखेंगे, लेनुगो हेयर देखेंगे, mucin from fetal respiratory tract और जीआईटी, ये सब देखेंगे, ठीक है। तो ये सब आ जाएगा माइक्रोस्कोपिक फीचर में, ठीक है। फिर कॉज ऑफ डेथ क्या होगा, mechanical blockage of blockage of pulmonary circulation, pulmonary circulation का ब्लॉकेज होगा तो उस वजह से अपना क्या हो रहा था, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम आ रहा था, है ना, तो उस वजह से ही क्या हो गई थी, मदर की डेथ हो सकती है, ठीक है। और डेथ जो है वो डिसेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोगुलेशन से भी हो सकती है, ठीक है। तो ये सब था। इसमें Pulmonary embolism सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो कर लेना, बाकी ये छोटे छोटे हैं तो देख लेना। Thank you.